जो तिस अचाहर जी निर्जला एकादसी कब है और किस नच्छत्र में और किस योग में निर्जला एकादसी इस बार पढ़ने जा रहा है। हरहर महादे जै बाबा विद्जना इस बार जो दोजार चौबीस का निर्जला एकादसी है वह एकादसी का संजुग भो दिनों के बार मिल रहा है। एकादसी तिथी और चित्रा नक्षट्र का संजुग यह बिरले में मिलता है। तो इस बार जो है नर्जला एकादसी के दन जो ब्रत करते हैं वे अपने घर में सुख सांती, शम्रद्धी एवन पितरों की तृत्ती के लिए उस दन नर्जला एकादसी के दिन घड़े में जल फर करके और पंखा जदी आप दान करते हैं तो इससे आपको हर तरह की फल की प्राप्ती होगी सबसे पहली बात है कि ऐसा संजोग जो लगा है चित्रा नक्षत्र के साथ नर्जला एकादसी तो इसमें दान का विशेश महत्व रहता है इस दिन घड़ा दान और पंखा दान का विशेश महत्व है क्योंकि यह 24 एकादसी में यह सर्व से महत्व पूर्ण एकादसी है 24 एकादसी जो साम में होते हैं जिसमें दिर्जला एकादसी जो है यह सबसे कटिन एकादसी है इस एकादसी को सफल पूर्वक बरत करने से इससे मुक्ती निस्षित होती है और मुक्ती के साथ साथ आपको जीवन भर पुन्य की प्राक्ति होगी इसे भीमसेनी एकादसी भी कहते हैं यह एकादसी का प्रारम भीमसेन से ही हुआ था जंगल में जब भीमसेन रहते थे तो जंगल में ही निर्जल रह करके अब्रत उम्होंने किया था